तो दोस्तों आज मैं इस video में बताऊंगा कि आप angel broking का ट्रेडिंग और डीमेट अकाउंट फ्री में कैसे खोल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे description में लिंक से दिए गए हुए आप अपना अकाउंट खोलोगे तो आपको मैं सौ रुपया गूगल पे करूँगा। जैसे कि मैं description में भी ये नंबर दे दूँगा, आपको बस अकाउंट open करके आपको इस पर मैसेज कर देना है कि मैंने अकाउंट open कर लिया है, नेम लिखकर, तो मैं आपको गूगल पे कर दूंगा, आपको गूगल पे नंबर भी दे देना। तो चलिए दोस्तों बताता हूँ कि आप इसमें अपना फ्री डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट कैसे खोल सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले क्या करना है कि आपको description में जाना है, description में आपको लिंक मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके पास ऐसा कुछ इंटरफेस खुल जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले अपना फुल नेम डालना है, मोबाइल नंबर, सिटी, और उसके बाद से आपको यहाँ पे ओटीपी आएगा उसको डाल लेना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको ये वाला कोड डाल लेना है। वैसे तो ये कोड डाला रहेगा, अगर नहीं कोड डाला है तो दोस्तों आप इस कोड को डाल लेना। दोस्तों देख सकते हो कि मैंने अपना सब कुछ फिलअप कर लिया है। और जैसे कि दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे मेरा ओटीपी भी आ चुका था, तो मैं यहाँ पे ओटीपी भी डाल चुका हूँ। जैसे कि देख सकते हो कि मेरा यहाँ पे ओटीपी आ चुका है। तो चलिए सब भरने के बाद आपको क्या करना है, ओपन एन अकाउंट पे क्लिक कर क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपके पास यहाँ पे आपका क्या होगा, यहाँ पे आपको date of birth, PAN number और यहाँ पे आपको ईमेल आईडी मांगा जाएगा। आपको क्या करना है, सिंपली आपको ये डिटेल सही सही करके भर सी अपना ये तीन फिलअप करोगे। उसके बाद से आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड मांगा जाएगा। सिंपली आपको इसको भी क्या करना होगा, क्या करना है, अपना अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड सही से भर लेना है। सही से भरने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ नीचे प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपके मतलब वेरीफाई करने के लिए आपको यहाँ पे आपके अकाउंट में एक रुपया सेंड किया जाएगा कि आपका अकाउंट नंबर सही है। जैसे कि दोस्तों देख सकते हो कि मेरे मेरे पास यहाँ पे angel broking की तरफ से एक रुपये ट्रांसफ़र किया गया है, ये चेक करने के लिए कि मेरा जो मैंने अकाउंट दिया है वो यहाँ पे सही है। तो दोस्तों जैसे ही आपके में एक रुपये आ जाएगा आप जान लेना कि मतलब आपका अकाउंट नंबर सही है। तो उसके बाद से आप देख सकते हो, वैसे जैसे ही आप अपना प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक कर दोगे आपको यहाँ पे एक मैनुअली और एक यहाँ पे डिजी लॉकर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों मैं बता दूं, यहाँ पे मैनुअली करोगे तो आपको यहाँ पे टाइम लगेगा, आपका डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होता है। लेकिन अगर आप यहाँ पे डिजी लॉकर से करोगे तो आपका दोस्तों पाँच मिनट में अकाउंट खुल जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे सिंपली क्या करूँगा, यहाँ मैं यहाँ पे चेक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद से मैं यहाँ पे शेयर और केवाईसी डिटेल्स पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे दोस्तों आपका जो आधार कार्ड है आपका उसमें मतलब मोबाइल नंबर उससे लिंक होना चाहिए। तो चलिए मैं यहाँ पे सिंपली अपना जो आधार कार्ड है अपना डाल दूंगा five two one six four three seven one seven two seven nine. यहाँ पे डालने के बाद से आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपके मोबाइल नंबर पे जो आधार कार्ड जिस मोबाइल नंबर से लिंक रहेगा, जैसे मेरा लास्ट में दिखा रहा है वन नाइन जीरो, उस पर ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को यहाँ पे डाल ले। तो देख सकते हो कि मेरा ऊपर यहाँ पे ओ टी पी आ चुका है। चलिए मैं ये यहाँ पे ओ टी पी क्या कर लेता हूँ, अपना यहाँ पे भर लेता हूँ। जो भी मेरा ओ टी पी आया हुआ है सिंपली मैं यहाँ पे भर लूँगा। भरने के बाद आपको क्या करना है, वापस यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आपको क्लिक कर देना। के बाद से दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे अलाउ का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे उसके बाद से आपका ऐसा कुछ इंटरफेस खुल जाएगा। आपको यहाँ पे अपना एनुअल इनकम डाल देना है। उसके बाद से यहाँ पे जो भी आपका ऑक्यूपेशन है आपको सिंपली यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद से आपको यहाँ पे फादर का फर्स्ट नेम और यहाँ पे लास्ट नेम भर लेना है। देख सकते हो मैंने अपने यहाँ पे पूरा फिलअप कर लिया है। सही से फिलअप करने के बाद से आपको क्या करना है, प्रोसीड वाले ऑप्शन पर यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद से आपका यहाँ पे पैन कार्ड और यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट मांगा जाएगा। दोस्तों बैंक स्टेटमेंट जब भी अपलोड करना है, जब आपको करेंसी और यहाँ पे कमोडिटी और फ्यूचर ऑप्शन के लिए ट्रेड करना है, सिक्स मंथ का आपको उसमें ये चाहिए। तो अभी मुझे ज़रूरत नहीं है, मुझे अभी यहाँ पे आधार कार्ड और ये मतलब यहाँ पे मुझे पैन कार्ड और मुझे सिग्नेचर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो चलिए मैं सबसे पहले अपना पैन कार्ड का जो मेरा फ्रंट फोटो है मैं उसको यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ। सकते हो कि मैंने यहाँ पे स्कैन करके रखा हुआ था, तो मैं सिंपली यहाँ पे क्या करूँगा, इसको सेलेक्ट कर लूँगा। सेलेक्ट करने के बाद से आपको क्या होगा कि अब आपको यहाँ पे सिग्नेचर का ऑप्शन आ जाएगा। देख सकते हो कि मेरा यहाँ पे सिग्नेचर का ऑप्शन आ गया। मैं क्या करता हूँ, सिंपली यहाँ पे अपलोड सिग्नेचर पे क्लिक करके मैं अपना सिग्नेचर भी यहाँ से अपलोड कर लेता हूँ। तो जैसे कि देख सकते हो कि मैं यहाँ पे अपना सिग्नेचर भी स्कैन कर रखा हूँ, मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। उसके बाद से आपको जैसे ही यहाँ पे वो हो जाएगा, यहाँ पे आपको ये करना है कि आपके व्हाट्सएप पे जो आपका यूजर आईडी और पासवर्ड है आपको सेंड कर दिया जाएगा। उसके बाद से आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाएगा येलो कलर का, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करोगे, अब क्या करना है, वापस से आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल के आपको वापस से आपको एन डी एल एस से ई साइन करना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे आधार कार्ड नंबर डाल देता हूँ, five two one six four three seven one seven two seven nine. उसके बाद से दोस्तों आपको वापस से क्या करना है, यहाँ पे सेंड ओ टी पी वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से वापस दोस्तों ये अगर वापस से आपको ई साइन करना पड़ेगा तो आपको आपके मोबाइल पे वापस से ओ टी पी जाएगा। जो ओ टी पी जाएगा आपको आपको वापस से यहाँ पे डाल ओ टी पी आ चुका है। तो मैं अपना यहाँ पे ओ टी पी देख लेता हूँ। तो दोस्तों मेरा यहाँ पे ओ टी पी आ चुका है, तो मैं क्या करूँगा, अपना यहाँ पे ओ टी पी डाल लूँगा। तो चलिए जो मेरा ओ टी पी आया था यहाँ से मैं एक बार और देख लेता हूँ। वह मेरा यहाँ पे one seven five one, one seven five one, उसके बाद से सेवन थ्री। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना ओ टी पी डाल चुका हूँ। डालने के बाद आपको क्या करना है, वेरीफाई ओ टी पी वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक या प्रोसीड वाला ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आपको क्या होगा कि आपको 10 सेकंड का एक वीडियो अपलोड करना पड़ेगा, क्योंकि वेरिफिकेशन होता है। ये लोग इसलिए वेरिफिकेशन करते हैं, वो देखना चाहते हैं कि जो अकाउंट खुला रहा है वही तो है। तो आपको सिंपल अलाउ पे क्लिक करने के बाद से आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद से आपको क्या करना है, 10 सेकेंड का वीडियो रिकॉर्ड कर लेना है। रिकॉर्ड करने के बाद से दोस्तों आपका ऑटोमेटिक सक्सेसफुल का ऑप्शन आ जाएगा। तो जैसे कि दोस्तों देख सकते हो कि मेरा यहाँ पे सक्सेसफुल का ऑप्शन आ चुका है। और चलिए दोस्तों मेरा पाँच मिनट से अंदर ही मेरा यूज़र आईडी और पासवर्ड भी आ चुका है। तो आप देख सकते हो मेरे मोबाइल पे मैसेज भी आ चुका है, मेरा यूज़र आईडी और पासवर्ड का दोनों का मेरा यहाँ पे मतलब आ चुका है। तो दोस्तों ये पाँच मिनट से भी कभी कम लगता है और आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड आ जाता है और आपके व्हाट्सअप पे भी चला गया होगा। ये दोस्तों बताइए वीडियो कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
और दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहाँ से जाके अकाउंट खोल लीजिए और आप अपना सौ रुपये का बेनिफिट उठा लीजिए। तो चलिए दोस्तों video मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।